हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है शिवेश, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों आपकी जितने भी आने वाले एग्जाम है, जैसे कि Uttarakhand forest guard, Uttarakhand high court, BDO, BPDO, Uttarakhand आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही, वन दरोगा, यानी कि उत्तराखंड के सभी परीक्षाओं के लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों इस वीडियो में जो क्वेश्चन का लेवल होगा वो होगा इजी टू मॉडरेट, ठीक है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर करें, एम रखते हैं यहाँ पे 500 लाइक का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए। तो क्वेश्चन नंबर एक है दोस्तों, स्कंद पुराण में गढ़वाल के लिए प्रयुक्त नाम है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा केदारखंड, और कुमाऊं के लिए क्या है, मानसखंड, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं, निम्न में से किस क्षेत्र को कुमाऊं का बरदोली कहा जाता है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्ट क्षेत्र को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं। तो दोस्तों मैं आपको इसमें ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा आंसर बताने के लिए, इसलिए सौ क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट करने। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, अशोककालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान से मिला है? तो कालसी से मिला है, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा है, कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना पौड़ी स्थित कण्वाश्रम में की थी, जो कि निम्न नदी के तट पर था, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मालनी। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, निम्न में से कौन एक उत्तराखंड के इतिहासकार नहीं है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्र सिंह गढ़वाली उत्तराखंड के इतिहासकार नहीं है। क्वेश्चन नंबर छठा है, कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित हुआ? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ नब्बे में कुमाऊं में गोरखा शासन स्थापित हुआ। क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां है, विशेष रूप से किस देवता का कटालबन मंदिर से संबंधित है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य का। क्वेश्चन नंबर आठवां है, मुगल शहजादा जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया, यह ऑप्शन डी हो जाएगा सुलेमान सिकोहा। क्वेश्चन नंबर नौवां है, टिहरी गढ़वाल में डंडक आंदोलन संबंधित था, तो ऑप्शन बी हो जाएगा मजदूरों से। चलिए क्वेश्चन नंबर दसवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां है, टिहरी में डोला पालकी आंदोलन संबंधित था, तो ऑप्शन बी हो जाएगा शिल्पकारों से। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है, कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा ई गार्डनर। क्वेश्चन नंबर बारहवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवां है दोस्तों, चांदपुर गढ़ का राज्य स्थित था, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा चमोली में। क्वेश्चन नंबर तेरहवां है, उत्तराखंड के लिए प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोपीसाण की पहचान की गई, तो कहाँ की गई? ऑप्शन बी हो जाएगा काशीपुर में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदहवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदहवां है, प्रसिद्ध गुफा शैल चित्र लाखों उडियार स्थित है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्मोड़ा में। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां देखते हैं, अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 1912 में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना हुई, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलहवां देखते हैं, उत्तराखंड में प्राचीन ऐतिहासिक स्थान जो कत्यूरी राजाओं का मुख्य स्थान भी रहा है, ऑप्शन बी हो जाएगा बागेश्वर। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां है, टिहरी से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा कथन एक सही नहीं है? तो निम्न कथनों में से आपको यहाँ पे गलत कथन बताना है, ऑप्शन आपके सामने है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विलय के पश्चात टिहरी क्षेत्र को काटकर एक मंडल के रूप में गठित किया गया, यह कथन गलत है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर अठारहवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारहवां है, उत्तरांचल राज्य की स्थापना हुई। तो उत्तरांचल राज्य की जो स्थापना हुई आप सभी को पता होगा 9 नवंबर सन 2000 को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां देखते हैं, सरला बहन का मूल नाम क्या था? तो सरला बहन का जो मूल नाम था वो था कैथरीन हेलीमन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीसवां है, बेगार आंदोलन कब और कहाँ से आरंभ हुआ? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह से चौदह जनवरी 1921 को बागेश्वर से बेगार आंदोलन आरंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां है, उत्तरांचल का बरदोली किस स्थानीय स्थल को कहा जाता है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्ट क्षेत्र को। क्वेश्चन नंबर बाईसवां है, अल्मोड़ा में होम रूल लीग स्थापना कब हुई? ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1914 में अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर तेईसवां है, कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा 1916 में कुमाऊं परिषद की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर चौबीसवां है, रवाई कांड कहाँ हुआ था? तो तिलाड़ी में रवाई कांड हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीसवां है, कुमाऊं का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी किसे माना जाता है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा कालू मेहरा को। क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां है, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियासी में राज्य में से कौन उपस्थित हुए थे? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा उज्ज्वला दत्त जोशी। जो कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन हुआ था अठारह सौ छियासी में, तो उत्तराखंड राज्य से उज्ज्वला दत्त जोशी उस अधिवेशन में उपस्थित हुए थे। ठीक है, तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन बनाए जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां देखते हैं, शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन कब आरंभ हुआ? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है पंद्रह सितंबर 1918 को शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन किया गया। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां देखते हैं, गांधी ने कुमाऊं की यात्रा सर्वप्रथम कब की थी? तो जून उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी ने कुमाऊं की यात्रा सर्वप्रथम की थी। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीसवां देखते हैं, उत्तरांचल में डोला पालकी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा जयानंद भारती। क्वेश्चन नंबर तीसवां है, बिस्नी देवी कौन थी? तो एक स्वतंत्रता सेनानी थी उत्तराखंड की बिस्नी देवी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं, किसने महात्मा गांधी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है भैरव दत्त जोशी ने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था, जो कि उत्तराखंड से हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बत्तीसवां है, गढ़ केसरी के नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनसुईया प्रसाद बहुगुणा, जिनको गढ़ केसरी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा कौन था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा मानवेंद्र शाह। क्वेश्चन नंबर चौंतीसवां है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी किस स्थान पर बहुत दिनों तक रुके थे? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कौसानी में। क्वेश्चन नंबर पैंतीसवां है, टिहरी राज्य किस तिथि को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को टिहरी राज्य उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ। क्वेश्चन नंबर छत्तीसवां है, जनवरी 1921 में निम्न में से किस स्थान पर सरयू नदी तट पर कूली बेगार न देने की शपथ ली थी? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा बागेश्वर। तो बागेश्वर की सरयू नदी के तट पर कूली बेगार प्रथा न देने की शपथ ली थी। क्वेश्चन नंबर सैंतीसवां है, चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई 1944 को किसका निधन हुआ था? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है श्रीदेव सुमन जी का। तो श्रीदेव सुमन का जो निधन हुआ था वो हुआ था 25 जुलाई 1944 को। आगे ये क्वेश्चन आएगा, आपको यह याद रखना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीसवां है, सल्ट की घटना किस वर्ष हुई थी? तो सल्ट की जो घटना हुई थी 5 सितंबर 1942 को हुई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनचालीसवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीसवां है दोस्तों, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? तो ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है अठारह सौ इकहत्तर को। क्वेश्चन नंबर चालीसवां है, महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी थी? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कौसानी में। क्वेश्चन नंबर इकचालीसवां है, पेशावर कांड का नायक किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा वीर चंद्र सिंह गढ़वाली। यहाँ पे बी और का यहाँ पे वीर चंद्र सिंह गढ़वाली होगा, ठीक। तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को पेशावर कांड का नायक कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीसवां देखते हैं, श्रीदेव सुमन कब शहीद हुए थे? तो यह क्वेश्चन आगे मैंने आपको ऊपर बताया था, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 जुलाई 1944 को श्रीदेव सुमन का निधन हुआ था। क्वेश्चन नंबर तैंतालीसवां है, कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? तो वसंत देव कत्यूरी राजवंश का संस्थापक था। क्वेश्चन नंबर चवालीसवां है, उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन कब और किसने किया? तो तीस इकतीस मई उन्नीस सौ अट्ठासी को शोभन सिंह जीना ने उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन किया। क्वेश्चन नंबर पैंतालीसवां है, राज्य का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी किसे माना जाता है? तो दोस्तों यह जो क्वेश्चन है हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर जो है कालू मेहरा प्रथम स्वतंत्रता सेनानी है उत्तराखंड के। क्वेश्चन नंबर छियालीसवां है, लाखों उडियार स्थित है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्मोड़ा में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीसवां है, उत्तरांचल राज्य निर्माण के समय केंद्र में किस पार्टी की सरकार थी? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। यहाँ पे मिसप्रिंट हो रखा है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार थी राज्य निर्माण के समय। क्वेश्चन नंबर अड़तालीसवां है, गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में किसने किया था? तो ऑप्शन सी हो जाएगा जयानंद भारती ने गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन किया था 1928 में। क्वेश्चन नंबर 49 है, देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना का उद्देश्य था, तो ऑप्शन आप सभी के सामने दिए हुए हैं। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है जनता को टिहरी राज्य कुशासन से मुक्त कराना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पचासवां देखते हैं, निम्न राजा और उनकी राजधानी किले में कौन सम्मिलित है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा सोमचंद का जो है राजबुंगा किला है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 51 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है, गढ़ देश सेवा संघ की गठन किसने किया था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा श्रीदेव सुमन ने गढ़ देश सेवा संघ का गठन किया था। क्वेश्चन नंबर 52 है, उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष थे, तो ऑप्शन बी हो जाएगा डी डी पंत। तो उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष थे D D Pant. Question number तिरपन है, उन्नीस सौ तिरसठ में खोजे गए लाखों गुफा जिसमें मानव तथा पशुओं के चित्र प्राप्त हुए, बड़े चीना के पास दल बैंड पर स्थित है, यह स्थान कहाँ पे है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा अल्मोड़ा में। क्वेश्चन नंबर चौवन है, उत्तराखंड के संबंध में प्रथम लिखित उल्लेख मिलता है तो किस वेद में मिलता है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा ऋग्वेद में।
क्वेश्चन नंबर पचपन है, किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए देवभूमि शब्द आया है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा ऋग्वेद में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छप्पन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छप्पन है दोस्तों, गढ़वाल के लिए केदारखंड और कुमाऊं के लिए मानसखंड शब्द का उल्लेख है किस पुराण में है दोस्तों? ऑप्शन बी हो जाएगा स्कंद पुराण में। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, स्कंद पुराण में माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को कहा गया है। ऑप्शन बी हो जाएगा केदारखंड। क्वेश्चन नंबर अठावन है, स्कंद पुराण में नंदा देवी पर्वत से कालगिरी तक के क्षेत्र को कहा गया है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा मानसखंड। तो किसी भी प्रकार से आपसे इस एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 है दोस्तों, पुराणों के अनुसार मानव के आदि पूर्व मनु का निवास और धन की देवता कुबेर की राजधानी बद्रिका आश्रम के पास किस स्थान पर थी? तो ऑप्शन सी हो जाएगा अलकापुरी में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर साठवां दोस्तों, वशिष्ठ गुफा का वशिष्ठ कुंड स्थित है तो किस जनपद में है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा टिहरी में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर इकसठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ है दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों में निम्न में से किसके लिए भृगतुंग शब्द प्रयुक्त किया गया है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा केदारनाथ के लिए। ठीक है, तो प्राचीन ग्रंथों में केदारनाथ के लिए भृगतुंग शब्द का प्रयुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर बासठ है, रामायण कालीन वाणासुर की राजधानी थी, तो ऑप्शन डी हो जाएगा जोशीमठ में। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है दोस्तों, चक्रवर्ती सम्राट भारत जिनके नाम पर अपने देश का नाम भारत पड़ा, उनका जन्म हुआ था तो कहाँ हुआ था? तो ऑप्शन ए हो जाएगा कण्वाश्रम में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौंसठवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, महाभारत की वन पर्व के अनुसार पुलिंद राजा सबाहु की राजधानी थी, तो ऑप्शन सी हो जाएगा श्रीनगर में। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, गोरखाकालीन नैथड़ा का किला कहाँ है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा गोरखाकालीन नैथड़ा किला अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर छियासठवां है, किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयुक्त किया गया है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, अल्मोड़ा के जखन देवी मंदिर से किसके निवास की पुष्टि होती है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा यक्ष की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखते हैं, कनकपाल निम्न में से किस वंश का शासक था? तो ऑप्शन ए हो जाएगा कनकपाल पंवार वंश का शासक था। क्वेश्चन नंबर 69 है दोस्तों, असंति देव राजवंश की प्रारंभिक राजधानी थी, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जोशीमठ में। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, चंद्र राजाओं का राज चिन्ह था, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गाय। तो चंद्र राजाओं का राज चिन्ह था, ऑप्शन सी हो जाएगा गाय। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 71 देखते हैं, चंपावत स्थित राजबुंगा किला बनवाया था तो किसने बनाया था? ऑप्शन बी हो जाएगा इसका राइट आंसर सोमचंद ने। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, निम्न में से किस राजवंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना गया है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा कार्तिकेयपुर राजवंश को। क्वेश्चन नंबर तिहत्तरवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तिहत्तरवां है दोस्तों, कार्तिकेयपुर राजवंश की राजभाषा थी, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा संस्कृत। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, कार्तिकेयपुर शासकों के समय उत्तराखंड में निम्न में से किस प्रसिद्ध संत सन्यासी का आगमन हुआ था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शंकराचार्य जी का। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 75। तो क्वेश्चन नंबर 75 है दोस्तों, गांव में ग्राम प्रधान या मुखिया नियुक्ति प्रणाली शुरू हुई तो चंद शासकों द्वारा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चंदों द्वारा। ठीक है, चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं। उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुणिंद समकालिक थी, तो मौर्यों के। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन डी यहाँ पे सुमेलित नहीं है। कालो का डांडा यहाँ पे लैंसडॉन में स्थित है, जबकि वीरभद्र ऋषिकेश में है, गोपीसाण काशीपुर में है और मोरध्वज कोटद्वार में है। कालो का डांडा यहाँ पे लैंसडॉन में होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 78। निम्नलिखित में से उत्तराखंड के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। ए चक्रवर्ती सम्राट भारत का जन्म उत्तराखंड में हुआ था। दूसरा है आदि गुरु शंकराचार्य का जन्म उत्तराखंड में ही हुआ था। तीसरा है पांडवों ने उत्तराखंड में ही स्वर्गारोहण किया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, एक और तीन जो है वो सत्य हैं। चक्रवर्ती सम्राट भारत का जन्म उत्तराखंड में हुआ था और पांडवों ने उत्तराखंड में ही स्वर्गारोहण किया था। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर, 79। क्वेश्चन नंबर 79 है दोस्तों, तपोवन में किसने तपस्या की थी? तो ऑप्शन आपके सामने है, इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी लक्ष्मण ने तपोवन में तपस्या की थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 80 देखते हैं। पाली भाषा के बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए प्रयुक्त शब्द है। तो ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है हिमवंत। तो पाली भाषा के बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड के लिए हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं, आदि शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है 820 ईस्वी में आदि गुरु शंकराचार्य ने केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 82 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 है दोस्तों, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है अमोघ भूति कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। क्वेश्चन नंबर 83 देखते हैं, दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग जुड़ा है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है कण्वाश्रम से। क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 84 है दोस्तों, वर्तमान गढ़वाल क्षेत्र हेतु गढ़वाल नाम कब अस्तित्व में आया? तो 1515 ईस्वी में वर्तमान गढ़वाल का जो गढ़वाल नाम है वो 1515 ईस्वी में अस्तित्व में आया। चलिए क्वेश्चन नंबर 85 देखते हैं, अंग्रेजों और गोरखाओं के मध्य संगोली की संधि कब हुई? तो 1816 में अंग्रेजों और गोरखाओं के मध्य संगोली की संधि हुई थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 86 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 86 दोस्तों, गोरखाओं ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार किया कब किया था? तो 1804 में गोरखाओं ने गढ़वाल पर पूर्ण रूप से अधिकार किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 87 है दोस्तों, टिहरी रियासत भारत में विलय कब हुआ? तो टिहरी रियासत का जो भारत में विलय हुआ वो उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में हुआ। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं, गढ़वाल इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसे दी जाती है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा तीलू रौतेली को। चलिए क्वेश्चन नंबर 90 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 है दोस्तों, नेपाल नरेश अशोक चल ने उत्तराखंड पर कब आक्रमण कर कुछ पर्वतीय क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है ग्यारह सौ इक्यानवे में नेपाल नरेश अशोक चल ने उत्तराखंड पर आक्रमण कर पर्वतीय क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था। क्वेश्चन नंबर नब्बे, कौन नागकटिन रानी के नाम से प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है कर्णावती। तो कर्णावती रानी को नाग काटने वाली रानी के नाम से भी जाना जाता है उत्तराखंड में। चलिए क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 है दोस्तों, कालसी स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है अशोककालीन शिलालेख की भाषा है पाली। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं। आदि गुरु शंकराचार्य की समाधि स्थित है। तो यह क्वेश्चन आप सभी के लिए, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। ऑप्शन आप सभी के सामने है, आदि गुरु शंकराचार्य की समाधि स्थित है तो कहाँ है, आपको इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 93 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 93 है दोस्तों, गोरखाओं ने कुमाऊं पर कब अधिकार कर लिया था? तो ऑप्शन आप सभी के सामने, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है सत्रह सौ उन्नबे ईस्वी में गोरखाओं ने कुमाऊं पर अधिकार कर लिया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 94 देखते हैं। तैमूर लंग ने हरिद्वार पर कब आक्रमण किया? तो तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर लंग ने हरिद्वार पर आक्रमण किया। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 95 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 95 है दोस्तों, कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? तो ऑप्शन आप सभी के सामने, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है निम्बर देव। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, खगमरा किले का निर्माण किसने करवाया था? तो ऑप्शन बी है भीष्मचंद ने। चलिए क्वेश्चन नंबर 97 देखते हैं। श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी किसने बनाया था? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है सुदर्शन शाह ने। चलिए क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं। निम्न में से किसे अंग्रेजों ने सी एस आई की उपाधि दी थी? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है कीर्ति शाह को। तो कीर्ति शाह को अंग्रेजों ने सी एस आई की उपाधि दी थी। क्वेश्चन नंबर 99 है दोस्तों, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी, वो किसके शासन में हुई थी? तो ऑप्शन सी हो जाएगा प्रताप शाह के शासन में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, कुमाऊं और गढ़वाल पर गोरखाओं का शासन बहुत ही अन्याय एवं अत्याचारपूर्ण था। इस अत्याचारी शासन को यहाँ की भाषा में कहा गया है गोरख्याली। ठीक है, तो यह इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप किसी भी भर्ती से और इसी तरह के वीडियो से वंचित ना रह पाएँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, वंदे मातरम।